idli अगर सांभर के साथ खा खा के बोर हो गए हो तो आज idli को न्यू ट्विस्ट देते हैं और बनाते हैं कुछ इंटरेस्टिंग। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है प्लेट और इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने तीन प्लेट ली है, तो मेरे पास ये छोटी छोटी थी तो मैंने तीन ले ली है। अगर आपके पास एक बड़ी प्लेट हो तो वो भी चलेगी। तो उसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर देंगे। और अब इसके अंदर मैं डालूंगी idli का बैटर। तो कल मैंने idli बनाई थी तो उसका बैटर बच गया था, तो मैंने सोचा चलो आज इसको इस तरह से यूज़ करते हैं और कुछ न्यू बनाते हैं। तो ये idli का बैटर मैंने प्लेट के अंदर डाल दिया है और अब प्लेट को थोड़ा सा टैप कर लेंगे ताकि ये बैटर अच्छे से फैल जाए। और अब इसको स्टीम करना है। तो ये है स्टैंड और इसके अंदर मैं प्लेट लगा लूँगी। तो ये तीनों प्लेट इसके अंदर लगा ली है मैंने और अब इसको स्टीम कर देंगे। तो ये स्टीमर के अंदर मैंने पहले ही पानी डाल के उसको गर्म करने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए पानी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब इस स्टैंड को इसके अंदर रख देंगे और 10 मिनट के लिए हम वेट करेंगे। तो 10 मिनट में ये हमारी idli बन के रेडी हो जाएगी। 10 मिनट हो चुके हैं, मैंने गैस ऑफ कर दिया है और 5 मिनट उसको रेस्ट करने दिया है। और 5 मिनट के बाद मैं इसको खोलूंगी। तो ये अभी भी बहुत ही गर्म है, तो एक कपड़े से उसको पकड़ के बाहर निकाल लेंगे और उसको ठंडा होने देंगे। जब ये प्लेट एकदम ठंडी हो जाए फिर उसमें कट लगाएंगे। तो ये देखिए एकदम ठंडी हो चुकी है हमारी प्लेट्स। तो उसमें इस तरह के हम कट लगा के उसको शेप में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने स्क्वायर शेप में उसको कट किया है और ये देखिए एकदम ठंडी हो चुकी है हमारी idli, तो एकदम आराम से निकल जाएगी। तो ये देखिए स्क्वायर पीसेस में एकदम अच्छे से कट हो चुकी है हमारी idli. तो इस तरह सारी प्लेट्स में से idli निकाल लेंगे। और अब एक पैन के अंदर मैंने ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। तो यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून ऑयल लिया है और टू टेबल स्पून बटर लिया है। दोनों को साथ में गर्म करेंगे। अब बटर मेल्ट हो जाए तब इसके अंदर ऐड करेंगे शेजवान चटनी। तो यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून शेजवान चटनी ली है। अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा पसंद है तो आप थ्री टेबल स्पून भी ऐड कर सकते हो। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे वन टेबल स्पून मेयोनीज और वन टेबल स्पून चीज़ स्प्रेड। अगर आपके पास चीज़ स्प्रेड नहीं है तो चीज़ स्लाइस भी डाल सकते हो या फिर चीज़ को ग्रेट करके भी डाल सकते हो। और अब लास्ट में ऐड करेंगे थ्री टेबल स्पून केचप और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर एकदम रेडी है। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे idli जो हमने कट करके रखी थी। तो अब इसको ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसको मिक्स करते ही इतनी मस्त खुशबू आ रही थी तो मेरे तो मुंह में पानी आने लगा था, लेकिन मैंने थोड़ा कंट्रोल किया और लास्ट में इसके ऊपर डाल दिया धनिया। तो धनिया डालते ही इसका कलर देखिए कितना मस्त लग रहा है। तो ये देखिए रेडी है हमारी idli न्यू ट्विस्ट के साथ। तो आप भी घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिए, बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके देना है तो भी आप दे सकते हो। बच्चों और बड़ों दोनों को ये बहुत ही पसंद आएगी। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।